डबसकार यूपी नौ बचे में आप सभी का बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ मैं अमंदीब खबरों के शुरुवात करेंगे दिल्ली में कॉंग्रस चुनाव समीती की बैठा कोई जिसमें अमेटी और राइबरेली सीट पर चर्चा हुई है सुत्रों के हमाले से खबर है कि चुनाव समीती के सभी सदस्यों ने राखुल गांदी और साथी प्रियंका गांदी वाटबरा को अमेटी और राइबरेली से चुनाव लड़ानी की रिक्वेस्ट की है यूपी कॉंग्रस इकाई ने इस बात पर विश्य जोर दिया है कि कॉंग्रस अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे इस पर अंतिम निड़े लेंगे जल्द हो सकता एलान कि अमेटी और राइबरेली से कौन चुनाव लड़ेगा हलाकि कॉंग्रस के तमाम निताओं की तरब से ये रिक्वेस्ट की गई है कि अमेटी और राइबरेली से प्रियंका गांधी और साती राइबरेली चुनाव लड़े तो अमेठियो और राइबरेली सीट जहां से कॉंग्रेस पार्टी की तरब से कैंडिडेट का एलान नहीं क्या गया है और पहले जानकारी ये सामने आ रहे थी कि वाइनट सीट पे एलेक्शन हो जाएगा उसके बाद में अमेठी का रूप करेंगे राहूल गांदी लेकिन कल चडशा हुई बैठा कोई मीटिंग हुई और उसके बाद पे आप फाइनल फैसला मलिका अरजुन खडगे लेंगे जो की कॉंग्रस पार्टी के रास्ट्य अध्यक्ष है और साथी सबसे पहले संकेत में आपी के पास पे आऊंगे कल बैठक हुई आप माना जा रहा है कि जल्द ही मलिका अरजुन खडगे फाइनल फैसला लेंगे तो क्या आप यह माना जाए कि राइबरेली सीट से प्रियंका गांधी वाडवरा और अमेठी से राहुल गांधी चुनाफ लड़ेंगे और जल्दी अपना नामंकन भी दाखिल कर सकते हैं बिल्कुल जाहिट सी बात है दरसल कॉंग्रेस की अगर उत्तर प्रदेश में सीटों की बात की जाए तो राइबरेली की ही लोगसभा सीट कॉंग्रेस के पास में खाते में है जो उत्तर प्रदेश में पूरी तरीके से कॉंग्रेस की सभी लोगसभा सीटों पर कॉंग्रेस नहीं है सिर्फ एक सीट पर कॉंग्रेस के सोनिया गांधी सांसद रहीं और सोनिया गांधी अब रास्तवा पहुच गई है ऐसे में राइबरेली की सीट खाली हो गई है अब चर्चा यह है कि राइबरेली से प्रियंका गांधी ना मंकन कर सकती है वहीं अगर अमेठी की बात की जाए तो अमेठी से इसमती इरानी सांसद हैं बाती जंता पार्टी से केमरे मंत्री हैं ऐसे में अब अमेठी की सीट से राहुल गांधी ना मंकन कर सकते हैं ऐसा कांग्रेस सूत्रों की माने तो दरसल कांग्रेस पार्टी की ये कोशिस है कि उत्तर प्रदेश में जो इनकी दो ये सीटे लोग सभा की है जिन पर कांग्रेस की सिती बेहतर हो सकती है अगर वो मेनत करते हैं तो कहीं न कहीं कांग्रे कि लोग सभा सीट पर राहूल गांधी प्रत्यासी हो सकते हैं और राइबरिलिक सीट पर प्रंका गांधी को चुनावी मैदान में उता सकते हैं दरसल कॉंग्रेस यही दो सीटे ऐसी है जिन पर चुनाव लड़ने की स्थिती में है और उत्तर प्रदेश में जो गटबंधन ह समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी का तो ऐसे में इसका फाइदा भी कॉंग्रेस को मिलेगा जाहिर सी बात है अब कॉंग्रेस की पूरी वियो रचना करने में जुटी हुई है कि अमेठी और राइवली सीट पर उच्वावी मैदाने का दावा कर रहे हैं आल हल चल देख पार है क्योंकि इससे पहले हमने वो तस्वीरे भी देखी जब राहूल गांधी के समर्तन में पोस्टर लगाए गए थे और मांग की गई थी कि राहूल गांधी अमेठी से चुनाव लड़े रहा है कि वो ग्रामीर छेत्रों में अपना प्रचार प्रशार कर रहा है और जल्द ही राहूल गांधी यहां आएंगे और अपना नामांकन करेंगे और एक मजबूत प्रत्यासी के तौर पर यहां से चुनाव लड़ेंगे और बड़ी जीत दर्च करेंगे लेकिन आपको इश्मिती रानी के साथ कंदे से कंदा मिला रहा है तो अब बहुत देर हो चुकी है जितनी देर कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से की जा रही है अमेटी में भाजपा ग्राउंड लेबल पे उतनी मजबूत हो रही है हलाकि कॉंग्रेस की तरफ से यह दावा जरूर किया जा है कि final किया गया है अमेठी से लेकिन आखरी फैसला कॉंग्रेस के राष्ट्रे धक्ष खडगे जी को लेना है कल भी यहां के कॉंग्रेस कार्याले में कुछ हलचल हुई थी कुछ नेताओं यहां पर पहुंचे थे जो अस्थानी अस्तर के हैं लेकिन देर रात वो भी मायूस हुए जब कॉंग्रेस की सूची नहीं आई अब ऐसे में इंतजार किया जा रहा है कि एक दो दिन का और इंतजार है उसके बाद स्थिति किलियर हो जाएगी कि अमेठी सीट से गांधी परिवार का प्रत्यासी कौन होगा वहीं सूत्रों की माने तो यह भी चर्चा चल लही है कि अमेठी सीट से प्रियंका गांधी वाडरा को मैदान में उतारा जा सकता है और राहूल गांधी अपने मा के संसदिय छेतर अमेठी जा सकते हैं इस तरह के तमाम कयास लगाए जा रहे हैं तमाम बयान बाजी की जा रहे हैं लेकिन जो जनता का इंतजार है वो खत्म हो ता हमारे साथ में जुड़ गया है मोहन राइबरेली के ऐसी सीटे जिसे कॉंग्रस का गड़ कहा जाता है सत्रा बार कॉंग्रस पार्टी ने यहां से जीत दर्श की है 2019 में सोनिय गांधी यहां से जीती थी अब 2024 में प्रित्याश्य को लेकर सस्पेंस लगातार बरकरा रहे जानकारी यह सामने आरी कि प्रियंका गांधी यहां से चुनाव लड़ सकती है आप वहाँ पर सियासी हल चल क्या देख पा रहे हैं और साथी कारेकरताओं में कितना उत्सा है जी आपको बताना चाहेंगे कि कॉंग्रेस के कारेकरता लगातार इस बात को लेकर लड़ेगा कॉंग्रेस का जो संगठन है वो ग्रामीडी लाकों में लगातार चोटी-चोटी बैठा करके अपने पूटरों को कन्विंस करदे में जुटा हुआ है कि यहां पर मेहरो गांधी परिवार का कोई सदस चुनाव लड़ेगा और यह इतनी फूल प्रूफ सीट है कि भले यहां पर विधान सबा की सीटे अब कॉंग्रेस नहीं जीत रही लेकिन लोग सबा की चुनाव में वो चाहे 14 का चुनाव हो चाहे 19 का चुनाव हो लोकल वोटर है वो भी इस बात पो लेकर उस्तुक है कि अगर नहरो गांधी परिवार का कोई भी सदस चुनाव लड़ता है तो वो जीत जरूर धर्च करेगा अगर उनके परिवार का कोई तदस्य नहीं आता है तो ये सीट जो है कॉंग्रेस गवा सकती है ये सीट बीजेपी के जोली में जा सकती है ठीक है अब लगनाव चलते हैं संकेत मिश्रा हमारे साथ पर जुड़े हुए है संकेत बीजेपी पूरी कोशिश कर रही है इन दो सीटों पर जीत दर्च करने की वही बस्पा की बात कर ली जाए या बाकी विपक्षी जो दल है उनकी तरब से भी पूरा जातिगत समीकरन बैठा कर कोशिश की गई है कि जादा से जादा वोट वो अपने पाले मिला सके अब ऐसे में क्या कॉंग्रस पार्टी की कह सकते हैं कि चुनौती और भी जादा बढ़ गई है क्योंकि जातिगत समीकरन की लेहाद से देखे तो बस्पा ने भी काफी अच्छे कैंडिडेट उतारे हैं और अगर बस्पा अपने वोटर्स को साधने में काम्याब होती है तो एक तरह से कह सकते हैं कि कॉंग्रस पार्टी की मुश्किले बढ़ सकती हैं फिर बिल्कुल जाहिर सी बात है कि अमेठी की अगर सबसे पहले लोग सवा सीट की बात की जाये तो वहाँ पे केंडरी मंत्री स्मृती रानी सांसद हैं और भारती जनता पार्टी से वो इस बार अमेठी से प्रत्यासी दिये हैं इस प्रती रानी लगातार बैटके कर रही हैं ताबर तोड बैटके कर रही हैं आज भी वह उद्ध्या में रामलला के दर्सन करेंगी उसके बाद लामांकन करेंगी लेकिन इतना तय माना जा रहा है कि अमेठी में जो भारती जनता पार्टी ने चुनावी वियू रचना क बाद बात करें लोग जो बागी विधायक है उनके भाईयों ने पार्टी की सफा के लोग भी भाजपा में आगे और राय बरेली की बात करें राय बरेली से जो बागी विधायक है मनोज पांडे उनके भी परिवार के लोग लगातार और मनोज पांडे समाजवादी पार्टी से पूरी तरीके से वालग हो चुके हैं सिर्फ वो सदस से भर है और विधायक भर है समाजवादी पार्टी के लगातार वो अपने चुनावी प्रचार अभियान में जुटे हुए है तो जाहिर सी बात है कि अमेठी और राय बरिली को भारती जनता पार्टी वहाँ पर मजबूत चुनावी वियू रचना कर रही है अलाकि अमेठी से इस प्रती रानी प्रत्यासी है और वही राय बरिली से भारती जनता पार्टी ने भी प्रत्यासी के नाम का एलान नहीं किया है लेकिन इतना ताय माना जा रहा है कि भारती जनता पार्टी इंतजार कर रही कि कॉंग्रेस पार्टी से कौन प्रत्यासी होता है उसके बाद भारती जनता पार्टी भी अपने प्रत्यासी का 24 गंटे के भीतर नामों का एलान कर देगी यानि कि भार्ती जनता पार्टी जो इकलोता दुर्ग कॉंग्रेस पार्टी का राइबरेली माना जा रहा है बिल्कुर संकेत और साथी राम मंदिर का अमेठी की जनता पर कितना असर पड़ता है और साथिक्या कॉंग्रस पार्टी इस बार इस सीट को बचा पाती कई सारे सवाल हैं आप तीनों का जानकारी साचा करने के लिए बहुत शुक्रिया